नमस्कार, NewsinMirror में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ निशात्री। इस समय की एक और बड़ी जो अपडेट की बात की जाए, आपको बता दूं कि एक और सड़क हादसा पेश आया है और इस सड़क हादसे की बात करते हैं तो ये Kishtwar के Marwah में जो है वो पेश आया है और इस हादसे में आठ लोगों की मृत्यु जो है वो हो गई है। ये काफी दुखद है कि पिछले अगर एक हफ्ते की हम देखा जाए तो पिछले एक हफ्तों में अलग-अलग लोकेशंस की बात करें तो तीन एक्सीडेंट्स में अलग-अलग जगहों पर जो हुए हैं अब तक सोलह लोगों की मृत्यु जो है वो हो चुकी है। ये काफी दुखद है कि हमारे जम्मू कश्मीर के रोड्स की अगर हा-, बा-, अ, हालत की बात की जाए तो काफी खस्ता हालत है, जिसकी वजह से आए दिन सड़क हादसे जो है वो पेश आते हैं। और अगर कुछ ही दिन की पहले बात करते हैं तो लगभग हमारे चार जो हैं ऑफिसर्स की बात करते हैं जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, उसमें से एक एक्सीएन भी थे पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट के, और आपको बता दूं उसके साथ साथ ड्राइवर समेत जो है वो चार लोगों की डोडा में जो है वो ह-, जो है मृत्यु हो चुकी थी। उनकी भी अगर गाड़ी की बात करते हैं तो वो भी एक गहरी जो है खाई में जाके गिर पड़ी, जिसके बाद ये हादसा पेश आया। और अगर आज की बात करते हैं तो आज फिर से Kishtwar के Marwah में अभी कुछ देर पहले जो है ये हादसा पेश आया है। और आपको ये भी बता दूं कि बताया जा रहा है कि टाटा सुमो जो थी जो कि एक गहरी खाई में गिर पड़ी और उसके बाद ज-, जिस तरीके से रेस्क्यू ऑपरेशन चलाना शुरू किया, बताया जा रहा है कि आज जिस जो आठ लोग उसमें बैठे थे उनकी मृत्यु हो गई है। हालांकि नंबर जो है वो आठ से ज्यादा भी हो सकता है क्योंकि अभी और फर्दर डिटेल्स जो है आना बाकी है, लेकिन अभी तक जो सूत्रों से हमारे पास खबर पहुंची है उसमें यही बताया जा रहा है कि लगभग आठ लोगों की मृत्यु हो गई है, जिसमें लगातार यह भी बताया जा रहा है कि चार उसमें, अ, लेडीज थी यानी महिलाएं थी और चार उसमें पुरुष जो थे यात्री बैठे हुए थे। और फिलहाल जो अभी खबर आ रही है ये काफी दुखद है कि कहीं ना कहीं आए दिन हमारे जम्मू कश्मीर में इस तरीके के सड़क हादसे पेश आते हैं, लेकिन उसके बाद इसकी जिम्मेदारी जो है वो किसी के सिर नहीं है। यानी कि यही कहा जाता है कि, अ, जो है गाड़ी जो है या फिर सुमो है या फिर टवेरा रहती है वो खाई से गिर गई और उसके बाद जो मृत्यु है वो हो गई। आपको बताते चलें कि इसी के चलते जो है, अ, वो यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा भी जो है ट्वीट के माध्यम से उन आठ लोगों की मृत्यु पर जो है काफी गहरा शोक प्रकट किया गया है। और उन्होंने ये भी कहा है कि उनकी कुछ देर पहले ही डीसी Kishtwar, अ, जिनका नाम डॉक्टर देवांश यादव है, उनसे बात हुई है और उनके द्वारा ही ये काफी अनफॉर्चुनेट जो खबर है उनके पास पहुंची है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि टाटा सुमो जो है वो, अ, एक्सीडेंट हो गया है उसका, Marwah जो बताया जा रहा है Kishtwar का ही इलाका है वहां पर, और ये भी उसमें बताया जा रहा है कि आठ लोगों की ऑन स्पॉट जो है वो मृत्यु हो गई है। फिलहाल आपको ये बता दें कि रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पे चलाया जा रहा है, उसके साथ ही साथ लोगों की रिकवरीज भी वहां पर लगातार करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि क्योंकि ये श्योर नहीं है कि जो टाटा सुमो थी उसमें वो आठ ही जो लोग मौजूद थे या फिर और भी उसमें सवारियां मौजूद थी, क्योंकि अभी और डिटेल्स आना बाकी है। और आपको ये भी बता दूं कि उन्होंने ये भी कहा है कि जितनी भी, अ, कोशिश हो सकेगी हर एक जो ज़रूरत की चीज़ है वहां पे पहुंचाई जाने की कोशिश की जाए और कोशिश की जाए कि जल्द से जल्द ये रेस्क्यू जो है हो जाए, ताकि अगर उसमें और भी लोग बैठे हैं या घायल हैं, जिस तरीके से उनको अगर चोटें आई हुई हैं तो तुरंत से उनको अस्पताल पहुंचा दिया जाए ताकि उनकी जिंदगी बच सके। क्योंकि आपको बता दूं ये काफी दुखद है कि पिछले अगर हम बात करें तो पिछले सोलह जो पिछले तीन एक्सीडेंट्स की अगर हम बात करते हैं, लगता अभी तक बताया जा रहा है कि इंक्लूडिंग ये Kishtwar का जो एक्सीडेंट है, अब तक सोलह लोगों की मृत्यु जो है वो हो चुकी है। यानी डोडा में एक हादसा पेश आया, अब ये Kishtwar में हादसा पेश आया। उस हादसे में भी are and B department के एक्सीएन के साथ एससी थे और एक ए डब्ल्यू थे और उनमें एक ड्राइवर भी शामिल था। हालांकि ये भी बताया जा रहा है कि ड्राइवर सुरेश कुमार जो है वो बच सकते थे अगर उनको एयरलिफ्ट किया जाता तो, बट कहीं ना कहीं जो है जो है गवर्नमेंट की तरफ से भी कि कुछ ना कुछ जो है वो ढील बरत दी जाती है और नहीं सीरियस लिया जाता है, क्योंकि अगर देखा जाए तो एयरलिफ्ट किया जाता तो उनको अस्पताल में जल्दी उपचार मिलता तो वो बच सकते थे। क्योंकि रोड की अगर बात करते हैं, रोड से ही लाना है तो जो व्यक्ति आगे ही क्रिटिकल है, अगर उसको बाय रोड लाया जाता है, आप समझ सकते हैं हालात कुछ के कुछ हो सकते हैं। लेकिन ये काफ़ी दुखद है कि पिछले दो से तीन सड़क हादसों में अभी तक सोलह लोगों की मृत्यु हो चुकी है और कहीं ना कहीं अभी भी जो है वो नेशनल हाईवेज पर काम लगा हुआ है, अभी भी वहाँ पे पत्थरबाजी हो रही है, ज़रा सा मौसम खराब होता है पत्थर गिरने शुरू हो जाते हैं। तो ये काफ़ी दुखद है कि इस तरीके से हमारे जो नेशनल हाईवेज हैं उनके हालात किस तरीके से बने हैं। हालांकि इसमें जो यही बताया जा रहा है कि गाड़ी का नियंत्रण खो गया और वो नीचे गिर गई। क्या कुछ और अपडेट आएगी वो भी आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। फिलहाल तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।